जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आपको बता दें कि आपकी जो लेखपाल की भर्ती हैं 8000 प्लस पद के उसके फॉर्म भरे जा रहे हैं। I hope दोस्तों आप लोगों ने भर भी दिए होंगे, कुछ लोगों ने, ठीक है। अगर नहीं भरा तो भर दीजिएगा। तो दोस्तों आज हम फिर से दोस्तों लेकर आए हैं लेखपाल के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट होता है ग्रामीण परिवेश, ठीक है। क्योंकि आपको पता है लेखपाल दोस्तों गांव से जुड़ी हुई वैकेंसी है, इसलिए गांव के बारे में आपको जानना अति आवश्यक होता है। तो उसके लिए एक अलग से अध्याय जोड़ा जाता है ग्रामीण परिवेश का, तो इसको दोस्तों हम पढ़ेंगे। और दोस्तों एक वीडियो हमने बनाई थी, हालांकि दोस्तों व्यू उसमें बहुत कम है, मगर दोस्तों जितने बच्चों ने देखा है उसमें दोस्तों उन्होंने कमेंट में कमेंट बहुत अच्छे अच्छे किए हैं कि सर बहुत अच्छा पढ़ाया आपने, और इससे क्या होता है दोस्तों हमें भी मोटिवेशन मिलता है। तो दोस्तों आपको फिर बता दें कि अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम इस पर संपूर्ण ग्रामीण परिवेश और सम्पूर्ण हिंदी हो सकता है जीएस भी हम इस पर संपूर्ण पढ़ा दें आप लोगों को, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी आपसे एक रुपए लिए नहीं जाएंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों आपको बता दें कि अगर पहली बार आए हैं तो जाइए आप प्लेलिस्ट पर, देखिए प्लेलिस्ट पर हमने प्लेलिस्ट पहले बना दिया है ग्रामीण परिवेश लेखपाल 2022 के नाम से। यहाँ पे आपको संपूर्ण ग्रामीण परिवेश की वीडियो मिल जाएंगी, जैसे जैसे दोस्तों हम बनाते जाएंगे, ठीक है। आप दूसरी वीडियो है, अभी पहली वीडियो पड़ी होगी, अगर आपने नहीं देखा तो जाइए, इसका लिंक भी हम नीचे डिस्क्रिप्शन में देंगे, वहां से भी जा सकते हैं, फिर डायरेक्ट आप जाइएगा प्लेलिस्ट पे, वहां आपको मिल जाएगा। उसके अलावा ये सम्पूर्ण हिंदी दोस्तों, सम्पूर्ण हिंदी Gyan Batch 2022, ये सभी एग्जाम के लिए जो भी एग्जाम आने वाले, चाहे वो लेखपाल का हो, यूपीएसआई का हो, सीटेट का हो, टेट का हो, वन रक्षा का हो, वीडियो का हो, ठीक है। क्योंकि दोस्तों इसमें हम वो क्वेश्चन भी करेंगे जो कि आपके लेटेस्ट दोस्तों यूपीएसआई 2021 में भी पूछे गए हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और जाइए दोस्तों एक और चीज है दोस्तों, ये आपको जाइएगा इसी में दोस्तों हमने क्विक रिवीजन एक हिंदी कराई थी, एक घंटे में पूरी संपूर्ण हिंदी समाप्त की है। अगर आप चाहते हैं देख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। बाकी इन दोनों को आप मत छोड़िएगा, ये दोनों आप अवश्य देखते रहिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ग्रामीण परिवेश का वीडियो। हाँ, फिर से बता दें दोस्तों कि आप अगर इसकी पीडीएफ चाहते हैं टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा Gyan RBL ऑफिशियल के नाम से। दोस्तों ग्राम समाज एवं विकास का आज हमारा दूसरा पार्ट है। देखिए पहले पार्ट में हमने लेखपाल के बारे में देखा था, है ना, कब इसकी इसकी शुरुआत हुई है और क्या क्या ये करते हैं दोस्तों, इसका नामकरण कैसे हुआ, इन सब चीज़ों के बारे में हमने देखा था। तो और दोस्तों ये भी देखा था कि सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है, सबसे छोटा अधिकारी कौन होता है राजस्व के मामले में, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों से जो क्वेश्चन बन रहे थे उनको हमने देख लिया। आज हम देखेंगे दोस्तों lekhpal ke karya. देखिए कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर एक मैराथन में कंप्लीट करा दे, भैया देखिए मैराथन अभी जरूरत नहीं उसकी, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, 10 से 15 मिनट की वीडियो होगी दोस्तों, हमारी ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं होती है, ठीक है, और ज़्यादा बड़ा टॉपिक भी लेकर नहीं आएंगे। आप लोग चाहे इतना कहें, हम देखिए हो सकता, हो सकता है दोस्तों एक आध दिन का गैप हो जाए, नहीं तो दोस्तों रेगुलर हम एक क्लास लेकर आएंगे, एक से दो क्लास, ठीक है। और दोस्तों हमारी क्लास की खास बात क्या होगी, कम समय में हम ज़्यादा कुछ दे करके जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ समझिएगा, हमारी ज़्यादा लंबी क्लास नहीं होगी, दस से पंद्रह या बीस मिनट से इससे बड़ी क्लास कभी भी आपको नहीं मिलेगी, ठीक है। फिर जब दोस्तों आपके पेपर लगेंगे ना, तब रिवीजन टाइम, फिर हम दोस्तों हो सकता है एक ही मैराथन वीडियो में सब कुछ पढ़ा दें, ठीक है, तो वो भी आपके लिए हो सकती है। मगर सबसे पहले आपको छोटे छोटे देखना है और इनकी नोट्स भी बनाते चलना अगर आपकी इच्छा है, ठीक है। और टेलीग्राम पे मिल जाएगा नोट्स दोस्तों, वहां से ले सकते हैं, या फिर दोस्तों आप साथ के साथ लिखते जाइएगा, जैसी आपकी इच्छा है। अगर विश्वास करते हैं तो दोस्तों कर सकते हैं, बाकी आपके ऊपर है, ठीक है। और दोस्तों एक चीज बता दें कि लेखपाल में देखिए ग्रामीण परिवेश में पढ़ना क्या क्या है, एक बच्चा थोड़ा सा हम सिलेबस आपको बता दें। देखिए इसमें हम सबसे पहली चीज ग्राम गांव के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए ग्रामीण परिवेश में आप लोग फालतू टेंशन ले रहे हैं। देखिए ग्रामीण परिवेश में आपको बता दें कि 50% आपका यूपी स्पेशल होता है। क्या 50% यूपी स्पेशल होता है? क्या होता है? 50% ही आपका क्या होता है? यूपी स्पेशल, ठीक है। यूपी स्पेशल आपने पढ़ लिया तो 50% आपका ग्रामीण परिवेश लगभग लगभग क्लियर हो गया, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको बता दें लगभग दोस्तों पंद्रह परसेंट के आसपास, ठीक है, जो योजनाएं होती हैं सरकार की, ठीक, योजनाएं होती हैं वो होगा, ठीक है, योजनाएं जो कि आप हर एक एग्जाम के लिए पढ़ते होंगे, ठीक है। और वहीं पे बात कर ले दोस्तों तो आपका समझ लीजिएगा दोस्तों दस परसेंट के आसपास क्या होता है आपका कृषि वाला विज्ञान, ठीक, कृषि संबंधित जो चीजें होती हैं वो होता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों पचास पचहत्तर परसेंट हो गया और पच्चीस परसेंट आपको पढ़ना होता है लेखपाल के लिए, ठीक है। पच्चीस परसेंट जो अलग सा होता है, जो हम कभी नहीं पढ़ा होता दोस्तों, उसको पढ़ना होता है। तो परेशान मत होइएगा, हम ये पूरा का पूरा पढ़ाएंगे आपका दोस्तों, यूपी स्पेशल भी कंप्लीट कराएंगे, योजनाएं भी करवाएंगे, कृषि संबंधित जो भी चीजें होती हैं वो करवाएंगे, और उसके अलावा दोस्तों ये लेखपाल वाली ग्राम विकास समाज ये सब कुछ करवा देंगे। जब तक पेपर दोस्तों आपको पता है कि पेपर आपका इलेक्शन बाद होगा, मगर अभी से आप मतलब ढील मत दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो, नहीं बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज हम देखेंगे lekhpal ke karya। लेखपाल के कार्य क्या क्या होते हैं आपको बता दें। जो लेखपाल के कार्य दिए होते हैं दोस्तों वो कहां वर्णित होते हैं, तो लैंड रिकॉर्ड मैनुअल में, ठीक है। किसमें दोस्तों क्वेश्चन आ सकता है कि लेखपाल के जो कार्य होते हैं, जो काम करता है वो वो किसमें दोस्तों दर्ज होते हैं, है ना, किसमें दर्ज होते हैं, मतलब कहीं ना कहीं लिखा होता है ना कि ये काम आपको करने होंगे, क्योंकि आजकल कोई भी सरकारी अफसर नहीं है जो अपने आप किसी काम को कर ले, ठीक है। तो उनके लिए काम लिखे होते कहां पर, तो लैंड रिकॉर्ड मैनुअल में दोस्तों वर्णित हैं। तो कौन कौन से काम वर्णित है दोस्तों वो हम आपको बताएंगे। देखिए पहला क्या है दोस्तों कि देखिए तहसीलदार, आपको पता है तहसीलदार तहसील का सबसे बड़ा अधिकारी होता है ना, सबसे बड़ा पद होता है राजस्व के मामले में तहसीलदार तहसील का, ठीक है, आपको बताए हैं, ठीक। मगर दोस्तों अगर बात करता है, ठीक है, ये तहसील का सबसे बड़ा होता है, अगर जिला की बात करेंगे तो कलेक्टर हो जाएगा, ये भी बता चुके हैं, ठीक है। तो तहसीलदार द्वारा निर्धारित की गई तिथि पर प्रत्येक माह में लेखपाल तहसील में उपस्थित होगा दोस्तों, हर महीने, ठीक है। जिस दिन तहसीलदार कहेगा कि भैया तहसील इस महीने की इस तारीख को आपको वहां आना है, लेखपाल अपना बोरिया बिस्तर उठाएगा, आके उपस्थित हो जाएगा, सब कुछ लेकर आता है दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों इस अवसर पर देखिए लेखपाल साथ में कानून गो को भी बुलाता है वो, ठीक है, क्योंकि कानून गो लेखपाल से बड़ा होता है, ठीक है। तो क्या होगा दोस्तों, और इस अवसर पर लेखपाल हस्तांतरणीय अधिकार वाले भूमिधर द्वारा अंतरित किए गए सभी अविवादित मामलों और समर्पण समर्पण मामलों की रिपोर्ट कानून को देगा। मतलब भैया कि किसके नाम कौन सी जमीन की गई है जो दोस्तों विवादित नहीं होगी, ठीक है, वो सब की सब जानकारी किसको देगा लेखपाल? कानून को देगा। कब देगा? जब तहसीलदार दोस्तों तहसील में बुलाएगा कानून को और लेखपाल सबको, जब भी बुलाएगा दोस्तों, यानी कि एक चीज समझिएगा कि प्रत्येक माह दोस्तों एक बार तो बुलाएगा ही बुलाएगा, ठीक है। तो उस समय लेखपाल आएगा, सारा का सारा डॉक्यूमेंट्स लेकर आएगा। और दोस्तों तहसील दिवस पर भी बुलाए जाते हैं, ये भी हम बताएंगे अभी, वो बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों सारे के सारे वो डॉक्यूमेंट लेके आएगा और अपने जो भी रिपोर्ट होगी दोस्तों कानून को वो दे देगा, ठीक है, कि भैया इसके जो खेत हैं ये मर चुके हैं, इनके नाम करना है, या फिर जो भी चीजें हैं वो सब चीजें दोस्तों वो कानून को, को बताएगा, पूरा रिपोर्ट दोस्तों कानून को, को देगा। कौन देगा? तो लेखपाल देगा, ठीक है। तो पहला काम यह होगा कि तहसीलदार जब बुलाएगा तहसील में उसको दोस्तों उपस्थित होना होगा, ठीक है, क्योंकि तहसीलदार दोस्तों तहसील का सबसे बड़ा राजस्व अधिकारी होता है। चलिए दूसरा काम क्या है दोस्तों, अब आपको पता होना चाहिए दोस्तों, देखिए अभी तक आपको लेखपाल के बारे में ज्यादा नहीं पता होगा या फिर पता भी होगा, आपको सोचते होंगे लेखपाल काम केवल खेत नापना होता है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक, बहुत सारे काम होते हैं। तो आप देखिएगा, देखिए जब भी दोस्तों किसी भी आपदा, गांव पे कोई भी आपदा आती है, चाहे आपदा जैसी हो, ठीक है, चाहे आपदा कैसी हो, चाहे आपदा जैसी भी हो, जैसे कुछ आपदाएं हम आपको गिना दें, जैसे मान लिया दोस्तों बाढ़ आ गई, ठीक है, बाढ़ आ गया दोस्तों, बाढ़ आने पर क्या हुआ, फसल बर्बाद हो गई, सूखा पड़ गया, फसल बर्बाद हो गई, ओला पड़ गया दोस्तों, अभी जैसे धान के समय दोस्तों ओले पड़ जाते हैं तो धान पूरी फसल का धान की पूरी नष्ट हो जाती है, पाला पड़ जाए दोस्तों फसल नष्ट हो गई, फसल रोग कोई आ गया है ना, मान लिया कोई रोग आ गया, पूरी फसल नष्ट हो गई दोस्तों, तो दोस्तों क्या होता है, सरकार से मुआवजा मिलता, तो उसकी रेख देख कौन करता, लेखपाल ही लिख के भेजता भैया कि इनकी एक बीघा खेती थी, एक बीघा में से आधा जो बीघा था वो नष्ट हो गया, ठीक है, तो लेखपाल ही लिख के देता सरकार को, तभी आपकी छूट आती है। आपको पता होगा ना जो राहत सामग्री मिलती है, तो ये लेखपाल ही करता ना। या फिर दोस्तों जो मनुष्यों या फसलों में जो कभी भयंकर संक्रामक रोग होता, संक्रामक रोग का जो दोस्तों एक से दूसरे में फैलता उसको संक्रामक रोग कहते हैं, ठीक है, तब दोस्तों या फिर दोस्तों जब कभी आपके घर या फिर फसलों में दोस्तों ज्यादातर आग लग जाती है और नुकसान काफी हो जाता है, भयंकर आग लग जाती है दोस्तों, तब लेखपाल क्या करता है दोस्तों, तो लेखपाल का कर्तव्य होता है दोस्तों कि वो क्या करेगा, इसकी रिपोर्ट किसको देगा, कानून को, क्योंकि उससे बड़ा अधिकारी कौन होता है, कानून को, और कानून को अपने ऊपर देगा ये, ठीक है। अभी हम लेखपाल का पढ़ रहे हैं, तो मतलब आप समझिए कि जो आपके कहते नहीं कि फसल हमारी डूब गई इस बार, इस बार मुआवजा नहीं मिला, तो मुआवजा नहीं मिला, आप जाइए लेखपाल को पकड़िए जाके, ठीक है, लेखपाल भैया काहे नहीं लगाए आप रिपोर्ट ना, तो ये सब चीजें कौन करता है, लेखपाल करेगा। निचले हिस्से पे ये चीजें लेखपाल करेगा। लेखपाल किसको देगा, कानून गो को देगा रिपोर्ट, कानून को फिर ऊपर पहुंचाता रहेगा, ठीक है। तो ऊपर से आपकी जो स्कीम होती है दोस्तों, सरकार की जो योजनाएं होती हैं उसके तहत आपको कुछ मिलता है, ठीक है। अगर मिलता है तो वो भी लेखपाल की बदौलत, और नहीं मिलता तो वो भी लेखपाल के ही बदौलत, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों, तीसरा क्या है कि पशुओं में संक्रामक रोग फैलने पर, मान ले दोस्तों कोई संक्रामक रोग फैल गया पशुओं में, कोई सा भी, है ना, जो खुरपका होते कुछ भी ऐसे दोस्तों संक्रामक रोग, मतलब जो चीजें मान ले एक एक पशु से दूसरे पशु में, दूसरे पशु तीसरे पशु में, जैसे जैसे संक्रामक, ठीक है ना, तो ये चीजें अगर रोग फैलती है दोस्तों तो लेखपाल का कर्तव्य ये बनता है कि दोस्तों ऐसी स्थिति में क्या करेगा, वो पशु चिकित्सा विभाग को सूचना देगा। क्या करेगा, पशु चिकित्सा विभाग को रिपोर्ट सौंपेगा कि भैया आइए आप ऐसी ऐसी बीमारी यहाँ फैल रही है, आप आकर के इसका देखिए जाके ये कौन सी बीमारी है, इसका निवारण करिए, ठीक है। ये किसका काम है, तो लेखपाल का ही काम है, ठीक है। चलिए अब अगला है दोस्तों कि जब कभी कानून को लेखपाल के क्षेत्र, देखिए लेखपाल के क्षेत्र को क्या बोलते हैं, हल्का बोलते हैं, क्योंकि एक हल्के में कई सारे गांव आ जाते हैं, ठीक है। देखिए लेखपाल का जो क्षेत्र होता है, ठीक है, उसे हल्का कहते हैं। तो जब भी कभी देखिए कानून को, अब देखिए कानून को लेखपाल से बड़ा होता है, समझिएगा कानून का क्या होता है, लेखपाल से बड़ा होता है। अब कानून को देखिए लेखपाल सही से काम कर रहा नहीं कर रहा, उस पर कानून को भी तो देखने आएगा, चेक करने आएगा। और जब कभी कानून को आएगा ना लेखपाल के गाँव, तो लेखपाल तुरंत भागा हो जाएगा, भैया कानून को आ रहे हैं, कानून को आ रहे हैं, उनको लेके आएगा ना, उनको साथ लेकर आएगा। तो वही चीज कहा गया भैया, ये उसका काम नहीं, ये लिखा भी है कि भैया जब भी कभी आपसे बड़ा पद आएगा, कोई भी आपसे बड़ा अधिकारी आ रहा है दोस्तों, आप जाइए उसको अपने गांव में घुमाइए, ठीक है। तो वही कहा गया जब कभी कानून को आएगा ना, लेखपाल के क्षेत्र में जाए आएगा, तो दोस्तों लेखपाल उसे रिपोर्ट करेगा, मतलब उसे लेकर आएगा, पूरा गांव घुमाएगा, भैया हाँ ये गांव है, ये फला खेत इसका है, वो सब चीजें दिखाएगा कि हाँ ये हमने चढ़ा दिया, ये चढ़ा दिया ना। जैसे आपको पता है ना कि कहीं भी दोस्तों पीएम जाते हैं, है ना, कहीं भी पीएम जाएंगे तो दोस्तों एक मतलब ये होता है कि हाँ उनके सम्मान में क्या आ, वहाँ के सीएम होते हैं वो जाते हैं। जैसे कि जहाँ पे दोस्तों उनकी सेम सरकार होती है, ऐसा जैसे जैसे पंजाब में दोस्तों नहीं गए थे, वो चीज़ें अलग होती है ना, मतलब ये चीज़ें होती हैं कि उनसे बड़ा अधिकारी आ रहा तो जाते हैं, ठीक है। तो वैसी चीज़ है कि भैया कानून को आ रहा है ना, तो कानून को रिसीव करने कौन जाएगा, लेखपाल जाएगा, भैया चलो हमारे गाँव आ रहे हैं आज, है ना, नहीं तो कानून को इनके ऊपर क्या करेगा, थोड़ा सा दिक्कत कर सकता ना। तो ये सब चीजें समझिएगा। अगला दोस्तों कार्य क्या है, लेखपाल को भूमि प्रबंधक, समझिएगा, भूमि प्रबंधक समिति के निर्देशों में समिति संबंधी कार्य करने करने होते हैं। तो भूमि प्रबंधक से दोस्तों संबंधित जो भी काम होते हैं, नापने वापने वाले, ये सभी काम कौन करता है, तो लेखपाल करने होते हैं। और एक चीज ये याद रखेंगे कि लेखपाल अपने हलके की समस्त, जब समझिएगा हल्का क्या होता है दोस्तों, जिस क्षेत्र दोस्तों लेखपाल को जाता है उसको हल्का बोलते हैं, ठीक है। तो लेखपाल अपने हलके की समस्त भूमि प्रबंधक समिति का पदेन मंत्री भी होता है। याद रखेंगे, क्वेश्चन आएगा कि समस्त भूमि प्रबंधक समिति का पदेन मंत्री कौन होता है, तो लेखपाल ही होता है दोस्तों, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपका बन सकता है, तो याद रखेंगे। अगला दोस्तों कौन सा काम है, लेखपाल ग्राम पंचायत की भूमि पर, दोस्तों दोस्तों जो ग्राम पंचायत होती है ना, ग्राम पंचायत की भूमि पर अगर अतिक्रमण, अतिक्रमण मतलब क्या होता है दोस्तों, कोई कब्जा कर लेना, जबरदस्ती कोई कब्जा होता है, ठीक है, कि सभी मामलों व ग्राम पंचायत की संपत्ति के क्षति के संबंधित सभी मामलों का रिपोर्ट किसको देगा? वो कलेक्टर साहब को देगा, ठीक है। किसको देगा? कलेक्टर, यानी कि जो राजस्व संबंधित सबसे बड़ी अधिकारी होती है दोस्तों जिला की, उसे हम कलेक्टर कहते हैं, है ना, जिला कलेक्टर। या फिर दोस्तों इसे ही हम क्या बोलते हैं, डीएम बोलते हैं। जब प्रशासनिक उस पर बोलते हैं उसको हम डीएम कहते हैं, ठीक है। दोनों पद सेम होते हैं मगर थोड़ा सा अंतर चेंज होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों किसको देगा? अब क्वेश्चन आएगा कि लेखपाल ग्राम पंचायत की भूमि पर अतिक्रमण संबंधी मामलों की जो रिपोर्ट होती है किसको सौंपेगा, तो आपको कलेक्टर बताना, तब आप कानून को नहीं कहेंगे, ठीक है। तो ये चीजें थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। तो कलेक्टर को सारी सारी चीजें बताएगा कि भैया उन्होंने इनकी जमीन को जबरदस्ती अतिक्रमण कर लिया है, कब्जा कर लिया है, ठीक है, समझ गए ना। क्योंकि आदमी देखिए, मान लिया आपके खेत में कोई कब्जा करेगा, ठीक है, आप पुलिस सुनवाई नहीं करता, आप डीएम के पास जाएंगे तो डीएम किससे पूछेगा भैया इस आप सही हो कि वो सही है, तो डीएम सीधा किससे, लेखपाल को पकड़ेगा, ठीक है। तो ये चीजें समझ में आई है ना। चलिए और क्या करता है लेखपाल, तो देखिए लेखपाल को लैंड रिकॉर्ड मैनुअल के पैरा 25 याद रखेंगे, किसमें, तो जो लैंड मैनुअल, जो लैंड रिकॉर्ड मैनुअल होता है ना, जिसमें दोस्तों लेखपाल के कार्य लिखित होते हैं, उसके पैरा 25, ठीक है, पैरा 25 में वर्णित दोस्तों क्या क्या बनाता है, नक्शा हो गया, ठीक, खसरा हो गया, खतौनी हो गया, दिनचर्या हो गया, इनकी सूची तैयार करता है और अन्य कागजों की भी तैयारी करनी पड़ती है लेखपाल को, और उन्हें दोस्तों संभाल के रखना भी पड़ता है, ठीक है। तो अभी हम बताएं कौन कौन सी चीजें ये बनाता है और उनको रखता है अपने पास, ठीक है। और क्या चीज करता है दोस्तों, आपको बता दें कि लेखपाल अपने हलके के, हल्का मतलब क्या होता है दोस्तों, उसका क्षेत्र होता है, कई गांव को मिला के एक हल्का बनाते हैं, ठीक है, जहां पे एक लेखपाल रहता है। तो लेखपाल अपने हलके के प्रत्येक गांव में हर वर्ष प्रत्येक खेत में दोस्तों जाकर तीन बार निरीक्षण करेगा। देखिए ये भी उसका काम है, मगर आप लोगों को शायद पता ही ना हो, और गांव में तो लेखपाल आता ही नहीं, हम लोग हम तो लोग हम लोग तो लेखपाल को पहचानते भी नहीं कौन हमारे गांव का लेखपाल है, ठीक है। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए कि दोस्तों लेखपाल का यह कर्तव्य बनता है कि प्रत्येक साल वो क्या, प्रत्येक साल दोस्तों कम से कम तीन बार दोस्तों वो गांव में के हर खेत खेत जाकर दोस्तों उसको निरीक्षण करेगा खेत का, ठीक है। और जिसे हम भाषा में क्या बोलते हैं, राजस्व की भाषा में पड़ताल बोलते हैं ना, कि लेखपाल साहब पड़ताल करने आए हैं, ठीक है। तो कम से कम दोस्तों प्रत्येक गांव के हर खेत में हो जाएगा साल में तीन बार, ठीक है। और उन तीनों पड़ताल को हम किस नाम से जानते हैं, तो आपको बता दें जो पहली पड़ताल होती है लेखपाल की वो 10 अगस्त से प्रारंभ होती है और इसको बोलते हैं खरीफ पड़ताल, जिसमें खरीफ की फसल लगाई जाती है, ठीक है। दूसरी पड़ताल दोस्तों एक जनवरी से वो प्रारंभ करता है, जिसको बोलते हैं रबी पड़ताल। क्या? रबी पड़ताल। और तीसरी पड़ताल दोस्तों एक मई से प्रारंभ होती है, जिसको हम जायद पड़ताल कहते हैं दोस्तों। तो ये तीन पड़ताल उसको करनी आवश्यक होती है, मगर दोस्तों आपको पता है कोई लेखपाल नहीं आते हैं दोस्तों, ठीक है। वो ऐसे ही लिख देते हैं क्योंकि आपको पता है कि उनको भी पता है भैया अभी जब गेहूं बोया है, गेहूं कटेगा तो चावल बोएंगे, चावल कटेगा गेहूं बोएंगे, ठीक है। यही एक फसल चक्र चला करता है, इसलिए दोस्तों वो वहीं पे लिख देते हैं अपने आप से, क्योंकि आपको पता है जो खसरा खतौनी होते हैं ना, इनमें सब में लिखना पड़ता है भैया कि का बोए हैं, इस खेत में क्या लगाया गया, इस खेत में क्या तिलहन लगा है या फिर आलू लगा है या फिर मटर लगा है, ये सब चीजें इनको लिखनी पड़ती है। इसीलिए दोस्तों तीन बार सरकार ने आदेश दिया कि तीन बार कम से कम आप जाओ गाँव में जाइए और प्रत्येक खेत में देखिए जाके किसमें क्या लगा हुआ है, ठीक, क्या लगाया गया है क्या नहीं लगाया गया, ठीक है। मगर लेखपाल इतना भी नहीं करते हैं, बैठ कर आराम से मजे लेते हैं, ठीक है। अगर आपके यहाँ आए हो लेखपाल तो बताइएगा हमको कि हाँ सर हमारे यहाँ तीन बार पड़ताल करने आते हैं, खरीफ पड़ताल, रबी पड़ताल और जायद पड़ताल। चलिए अब देखिए यहां से क्वेश्चन आपके बनते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या बनेगा कि खेती के मुख्य दस्तावेज दोस्तों जो लेखपाल द्वारा तैयार किए जाते हैं, कौन कौन से मुख्य दस्तावेज हैं खेती के जो लेखपाल तैयार करता है। पहला हो गया नक्शा। क्या दोस्तों देखिए नक्शा जो होता है दोस्तों लेखपाल तैयार करता है, ठीक है। क्या नक्शा दोस्तों कौन करता है तैयार, लेखपाल तैयार करता है, ठीक है। तो प्रत्येक गांव का पता है नक्शा होता है दोस्तों जिसमें चौहद्दी पूरी होती है ना, कि पता चलेगा भैया ये पूरा गांव है तो ये एक गांव का नक्शा हो गया, ठीक है। तो ये चीज आपको बता दें तो यही होता है नक्शा दोस्तों। फिर उसके बाद दोस्तों खसरा भी तैयार करता है, कौन दोस्तों, खसरा भी तैयार करता है, समझ गए। खसरा कौन तैयार करता है दोस्तों, ये भी लेखपाल ही तैयार करता है। तो याद रखेंगे खसरा भी दोस्तों लेखपाल तैयार करता है, ठीक है। चलिए अगला दोस्तों खतौनी। खतौनी भी दोस्तों कौन तैयार करता है दोस्तों, खतौनी भी कौन तैयार करता है, लेखपाल ही तैयार करता है। कौन करता है, लेखपाल ही दोस्तों खतौनी तैयार करता है दोस्तों। और इसे हर छह महीने पे क्या करते हैं, नवीनीकृत किया जाता है, ठीक है। खतौनी को दोस्तों हर छह महीने पे अपडेट किया जाता है, ठीक है। चलिए और दोस्तों इसी में चौदह खाने होते हैं, ठीक है, आगे हम बताएंगे इसमें, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों दिनचर्या बही, दिनचर्या बही दोस्तों इसको भी दोस्तों कौन तैयार करता है, लेखपाल, जिसको दोस्तों डायरी कहते हैं, डायरी भी कहा जाता है इसको, दिनचर्या बही को डायरी भी कहते हैं। अग, अगला है दोस्तों आज्ञा पुस्तक। क्या आज्ञा पुस्तक भी दोस्तों लेखपाल ही तैयार करता। खेवट दोस्तों लेखपाल ही तैयार करता है, ठीक है। क्या करता है, लेखपाल ही तैयार करता था, ठीक है। और दोस्तों किसान बही, ये भी लेखपाल। और सीमा द्योतक चिन्हों की सूची दोस्तों की कहां पे ट्यूबवेल है, कहां पे पेड़ है, ये सब सीमा चीजें कि हाँ इस खेत की सीमा कैसी, वो सब चीजें दोस्तों लेखपाल ही तैयार करता है। दोस्तों ये हो गए लेखपाल से संबंधित कार्य कि लेखपाल के कौन कौन से कार्य होते हैं, ठीक है। आज की वीडियो यहीं तक दोस्तों। और आपको बता दें कि एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ के जाएंगे कि भैया किस वर्ष तक उत्तर प्रदेश के किसानों की आय दोगुनी करने का लक्ष्य रखा गया था, दोगुना करने का लक्ष्य रखा गया है 2022, 2025, 2028, 2030। बताइएगा कमेंट बॉक्स में इसका आंसर, और बताइएगा आपको क्लास कैसी लगी। और पीडीएफ के लिए आप जाइए Gyan RBL ऑफिशियल दोस्तों, ये टेलीग्राम चैनल, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, यहीं पे आपको मिल जाएगी। दोबारा बता दोस्तों, प्लेलिस्ट पे जाइए, ग्रामीण परिवेश लेखपाल 2022 के नाम से मिलेगी दोस्तों वीडियो, और सम्पूर्ण हिंदी, ये दोनों आप जरूर देखिएगा, या फिर इसका लिंक हम नीचे देंगे डिस्क्रिप्शन में, वहां से भी जाकर के आप देख सकते हैं। Thank you, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।